क्या अमरीका में तालीम निस्वा का हख दिलाने के लिए आवाज इसलाम से हजास साल बात बुलन की गई है अगर आप इस टॉपिक में इंटरेस्टेड है तिन कीप आउन वाचिंग पिस्मिल्ला रख्मान रहीम अस्सलाम अलेकुम यौल और पिस अपान उमेनिटी माइनम इस डॉक्टर मुझ्जिम शीद और वेलकम यौल तो मैं चैनल मेरी जानब से प्यार और मुझबत भरा सलाम मेरी तमाम फैमिली के लिए आप जो भी है आप जहां भी है आप सब मेरी फैमिली है अगर आप में चैनल पर नहें तो मैं आपको बता जाए चलू इस चैनल पर हम इसलाम का एक मुझ्बित पहले उजागर करते हैं और जदीद साइसे तैक्रिकात को कुरान और अदिश की रोश्नी में पेश करते हैं तो अगर आप इस टॉपिक में इंटरस्टेड हैं तिन कंसीडर सब्सक्राइब हैं तो चलिए अब बातें बहुत अच्छी है ना लैट्स के स्टार्टे जीते वीडियो जैसा कि आज की वीडियो के दिखाई-चराइबा ती सुर्खवाना की पैडाईश शुमाली अमरीका के एक एहम मेकसिको मैं हुई इस वक्त तक मैकसिको पर स्पेन का गदजा था सुर्खवाना को बचपन से इटालिम हासल करने का बहुत शौक था और वो अला तालीम हासिल करना चाती थी मगर इस दौर में आला तालीम सिर्फ और सिर्फ मर्दों के लिए मखसूस थी उसको तालीम हासिल करने का इतना शौब था कि अगर उसकी वालदा उसे मरदाना भीज बदल कर कॉलिज जाने की इराज़त दे देती तो वो तब भी कॉलेज जाती हो तालीम हासिल करती सुर्खवाना ने तालीम अपने दादा की एक जाती लाइबरेरी से शुरू की वो अपनी जिन्दगी को तालीम के नाम वक्फ करना चाहती थी इसी नियों उसने रहबानियत को अख्तियार कर लिया जैसे जैसे सुर्खवाना के इल्म में अधाफा होता गया वैसे वैसे सुर्खवाना ने अमरीका की समाजी और मजभी निजाम के खिलाफ आवाज बुलंड करना शुरू कर दी आज के तारीखदान और मौकिकीन सुर्खवाना को अमरीका की पहली हुकुक निस्वा की अलंबरदार कहते हैं उसने अमरीका में औरतों की तालीम पर लगे कटवन को हटाने के लिए सौ सजायत किताबे लिखी जिन में से सिर्फ चन्दी शाय हो पाई औरतों की तालीम के लिए आवास बुलंद करने की उसे ये सजा मिली कि उस दौर के आज बिशप आफ प्यूबला जो कि उस वक्त के सबसे बड़े इसाई राहित थे उन्होंने उसे डिबेट के बजाए दूआ करने की सला दी आखरी वक्तों में उसे सजा के तौर पर अपनी जाती लाइबरेरी की चार हजार किताबे बेचना पड़ी और तमाम रकम खेरात करना पड़ी जुर्खवाना की तालीम के हसूल के लिए की जाने वाली जंग से हजार बरस पहले अरब के तपते सहराओं के एक वीरान घार में मुहम्मद मुस्तफ़ा अल्या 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 पर पहली वही नाजल हुई और अल्ला रब लिजद ने इंसानें से कुछ यू का लाम इर्शाद फरमाया इस आयत के नुजूर के बाद से तालीम के दौर का वो आगाज हुआ कि जिसके लिए रसूल एकम ने इर्शाद फरमाया है चुनाचा सुनन इबन माजा किताबल मुकदमा किताब नमबर एक की हदीस नमबर 299 में मौजूद है कि इल्म हासिल करना हर मुसल्मान पर फर्ज है रसूल से लिए इस हदीस में इल्म का हुसूल बिला तफरीक मर्दोजन फर्ज करार दिया है सुर्खवाना से हजार साल पहले इसलाम में तालीम निस्वा की एक बहतरी मिसाल अम्मी आईशा सिदीगा के रूप में मिलती है जोनों ने बहुत कम उमरी में ना सिर्फ खुद इल्म सीका बलके हजारों मर्तों और ओर्टों को इल्म देने का बाइस बनी और आज तक मुसल्मान उनके इल्म से फैस उठा रहे हैं तो देखा आपने कि दुनिया की तारीख में पहली बार इसलाम में औरत के लिए तालीम के हसूल को फर्स परार दिया और उसको ये हख दिया जो कि हजार साल बात भी अमरीका में हासल ना हो पाया इसी के साथ इस वीडियो का इत्ताम करते हैं अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजेगा इसे शेयर कीजेगा कॉमेंट सेक्षन में अपनी आरा से आगा कीजेगा मेरे चैनल को भी सब्सक्राब करें और बेल आइकेम को प्रेस करें जाते जाते एक चोटी सी बात आपको याद दिलाता चलू जिन्दगी में कितनी मुश्किलात क्यों नहों कितनी मसाहिल क्यों अल्ला रब्बुलिजद पर तवक्कल करते रहें और मुस्कुराते रहें सुन्नत भी है और सदकाय जारी अपिया and guess what you look good too this is me Dr. Mujdum Chhet signing off Assalamualaikum you all and peace upon humanity